सब्सक्राइब करने के लिए अपने वाटसाइब को यूज करने के लिए अप वाटसाइब को यूज करके उसमें फिंगर्पिंट लॉक का प्रोटेक्शन डाल सकते हो तो आज के व्यों में आपको बताूँगा कैसा आप इस फीचर को अपने फून में इनेबल कर सकते हो और इसके लिए क्या रिक्वारिमेंट Анसाई करते हैं व्युक्त बट वूइडियो के बारे में and that's being said let's get started तो इस feature को enable करने के लिए जो सबसे पहली requirement है वह है आपको जो WhatsApp पे beta को install करना पड़ेगा और जो latest version है जो की 13 August को update हुआ था अब उस version को install कर सकते हो अपने WhatsApp application को update कर सकते हो basically beta version में और अगर आप beta version में sign in नहीं हो तो मैं आपको apk mirror का download link डाल दूँगा वहां से आप application को download करके install कर सकते हो तो simply download करके install कर लेना और जो सारी recent की apps है आपके phone में उसको आप एक बार में सबको clear कर लेना उसके बाद आपको जाना है WhatsApp में आप यहाँ पर open कर लीजे तो अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर select करने के बाद आपको यहाँ पर काफी साथ option देखने को मिल जाएंगी बट आपको यहाँ पर privacy को select करना है privacy select करने के बाद अगर आप नीचे scroll करते जाओगे तो सबसे last में आपको fingerprint वाला option देखने को मिल जाएगा तो simply आप यहाँ पर जाके इसको enable कर सकते हो और यहाँ पर आपको कुछ option देखने को मिल जाएंगी कि अगर आप WhatsApp को close करते होगे तो क्या यह immediately इसको lock कर देगा या फिर एक minute या फिर ऐसे कुछ time से 30 minute होगे रहा है इसके according तो यह आप अपने setting set कर सकते हो मैंने यहाँ पर immediately set कर रखा है तो जैसे आप WhatsApp को close करते होगे यह immediately फिर इसको lock कर देगा but मैं आपको suggest करूंगा आप एक minute तक रखो कि यार अगर आप WhatsApp को open close करते रहे तो यह बार-बार lock unlock करना मतलब थोड़ा बहुत irritating लगता है तो आप एक minute उसको रख सकते हो तो आप इस टाइप से जो यह official fingerprint security है इसको आप अपने WhatsApp में enable कर सकते हो तो यह बस चोटा सब process है बाकी सारे links आपको description में मिल जाएंगे तो इतना था यह चोटा से वीडियो था जो आप लोग को बताना था क्योंकि यह नया feature और साफे interesting लगा में को जो कि WhatsApp में recently आया है यह officially सारे में नहीं आया है यह सिर्फ beta users को मिला है तो आपको बीटा का latest version जो आपने WhatsApp में install करना पड़ेगा तब यह आप इसको use कर पाऊगे तो download link को यह description में है जाके download करके install कर लेना and इसको enable कर लेना और आपको ज्यादा security चाहिए कि third party application बगेर कोई भी उसको install कर सकता है और उसके बाद WhatsApp में गुश सकता है बट इससे ऐसा नहीं हो सकता है आपका fingerprint चाहिए तो बस guys इतना था आज के वीडियो के लिए I hope आपको वीडियो पसंद आई और अगर आपको वीडियो अच्छे लेए ते वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe कर देना and मैं आपसे मिलता हूं next वीडियो में और आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी share कर देना उनको भी थोड़ा बहुत protection मिल जाएगा और मैं आपसे मिलता हूं next वीडियो में दो बार बूल दिया तब तक के लिए bye bye take care